नमस्कार, News In Science में आपका स्वागत है। क्या आपको कभी गले में खुजली या जलन जैसी समस्या का सामना करना पड़ा है? नहीं, हम किसी डिजीज या एलर्जी की बात नहीं कर रहे, बल्कि कुछ खास सब्जियों को खाने से गले में होने वाली खुजली की बात कर रहे हैं, जैसे arbi ke patte या गराडू, जिसे एयर पोटैटो भी कहते हैं, जिन्हें खाने के बाद अक्सर हमें गले में कुछ जलन या खुजली का एहसास होता है। और सिर्फ खाते वक्त ही नहीं, उसे काटते वक्त भी कई बार हाथों में खुजली होती है, मानो कुछ चुभन सी हो रही हो। इसीलिए गराडू को काटने से पहले कई लोग हाथों में तेल लगा लेते हैं। क्या आपने ये जानने की कोशिश की है कि ऐसा क्यों होता है? तो चलिए हम आपको बताते हैं। असल में अरबी की गांठें और पत्ते अक्सर मुंह और गले में खुजली पैदा करते हैं, क्योंकि इनमें ऑक्सैलिक एसिड के क्रिस्टल होते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि अरबी को अच्छी तरह पकाकर ही खाना चाहिए और इसे किसी खट्टे पदार्थ के साथ ही पकाना चाहिए, जिससे ऑक्सैलिक एसिड का असर खत्म हो जाए। इस सवाल का जवाब खोजने के लिए आप अगर arbi ke patte के एक टुकड़े को अच्छे से मसल कर उसके रस को स्लाइड पर फैलाकर सूक्ष्मदर्शी यानी माइक्रोस्कोप में देखें तो आपको स्लाइड में सुई जैसी आकृतियां दिखाई देंगी। ये महीन सुइयां कोशिकाओं में गट्ठर के रूप में जमा होती हैं और हमें चुभन का एहसास इन्हीं की वजह से होता है। अब हम यहाँ ये समझ लेते हैं कि आखिर ये सुइयां क्या हैं। असल में ये सुइयां कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती हैं। ये सुइयां जिन कोशिकाओं के अंदर होती हैं इन्हें इडियोब्लास्ट कोशिकाएं कहा जाता है। कोशिकाएं अपने सामान्य कामकाज के दौरान कई पदार्थों का निर्माण करती हैं और पौधों में कैल्शियम ऑक्सलेट के क्रिस्टल कई आकृतियों में पाए जाते हैं, सुई के आकार में, जिसे रेफाइड भी कहा जाता है। ये कई वनस्पतियों के पत्तों, जड़ों, अंकुरों और फलों के टिश्यूज में पाए जाते हैं, जैसे कीवी फ्रूट, अनानास, यैम या जिमीकंद। असल में रेफाइड शाकाहारी जीव के खिलाफ पौधों की एक रक्षात्मक रणनीति का हिस्सा है। पौधे अपने को बचाने के लिए कई तरीके अपनाते हैं, किसी में कांटे तो किसी में सेकेंडरी मेटाबॉलिज्म पदार्थ होते हैं और ये रेफाइड टिश्यूज और कोशिका झिल्लियों में छेद करने का काम करते हैं, जिसे निडल इफेक्ट यानी सुई प्रभाव कहा जाता है। अध्ययन के दौरान इसमें यह देखा गया कि जिन पौधों में रेफाइड मिलते हैं उनमें प्रोटीएज एंजाइम पाए जाते हैं। इन प्रोटीएज और रेफाइड की जुगलबंदी का ही कमाल है कि इनको काटने व खाने के दौरान चुभन व जलन होती है। और पौधों पर अध्ययन करने वाले एक जर्मन वैज्ञानिक अनसर्ट स्टॉल ने देखा था कि घोंघे भी उन पौधों को अपना आहार नहीं बनाते जिनमें रेफाइड होते हैं। उन्होंने यह भी देखा कि अगर उन पौधों की पत्तियों को मसलकर उसमें थोड़ा सा अम्ल यानी सिट्रस सब्सटेंस जैसे नींबू डाल दिया जाए तो फिर घोंघे उन फलों को आसानी से खा लेते हैं। यानी सिट्रस सब्सटेंस की कैल्शियम ऑक्सलेट से रासायनिक क्रिया से सुइयां गल जाती हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि अरबी या गराडू जैसी सब्जियों में नींबू या खटाई जैसे खट्टे पदार्थ ज़रूर डालें ताकि उसे खाने के बाद आपके गले में खुजली की समस्या ना हो।
अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और ऐसी ही वीडियोस आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल News In Science को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स सबसे पहले मिलें।